हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम विज्ञान के ऐसे महत्वपूर्ण टॉपिक पे बात करने वाले हैं जहां से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में 100 परसेंटेज सवाल बनते हैं। फ्रेंड्स, ये ऐसे टॉपिक है जहां से हर साल आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में 100 परसेंटेज सवाल बनते रहते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, 2024 में होने वाले बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए ये टॉपिक सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। फ्रेंड्स, ये ऐसे टॉपिक है कि जहां से आप यदि तैयारी कर लेते हैं तो आपको 70 में 70 लाने में कोई भी नहीं रोक सकता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको उन टॉपिकों के बारे में बताते हैं कि कौन सा टॉपिक पढ़ना है आपको। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले आपको रसायन विज्ञान के सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक को बताएंगे जहाँ से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में सवाल बनने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है आपका कि पहला आपका है रासायनिक अभिक्रिया। सबसे पहले आपको क्या पढ़ना है फ्रेंड्स, रासायनिक अभिक्रिया के बारे में पढ़ना है, जिसमें से आपको सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है रासायनिक समीकरण। ठीक है, इसके बाद रासायनिक समीकरण आप पढ़ लेंगे तो रासायनिक समीकरण पढ़ने के बाद फ्रेंड्स आप रासायनिक समीकरण को संतुलित करना पढ़ेंगे, और संतुलित करना हर साल आपके बोर्ड के एग्जाम में फ्रेंड्स देता है, एक नंबर में दे देता है। यहाँ से सवाल की संतुलित रासायनिक समीकरण आपको बनाना रहता है। ठीक है, इस साल के पेपर में आपको छः नंबर का 2023 के बोर्ड के एग्ज़ाम में सिर्फ इसी चैप्टर से आ गया था और वो सिर्फ समीकरण ही दे दिया था। ठीक है फ्रेंड्स, आप यदि पेपर देखे होंगे तो आप जानते होंगे कि 2023 के पेपर में छः नंबर का रासायनिक समीकरण से संबंधित सवाल पूछे गए थे। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगला सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक आपके लिए है, क्या है फ्रेंड्स कि रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार, यानी रासायनिक अभिक्रिया के कितने प्रकार हैं। जैसे आपके हर साल पेपर में फ्रेंड्स पूछता है कि संयोजन अभिक्रिया के बारे में, फिर इसके बाद वियोजन अभिक्रिया, इसके बाद विस्थापन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया। यदि आप इन टॉपिकों को कंफर्म कर लेते हैं और पढ़ लेते हैं बाकायदे तो आपको हंड्रेड परसेंटेज गारंटी देते हैं फ्रेंड्स कि सत्तर में सत्तर कोई लाने से नहीं रोक सकता है। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, आपका अगला टॉपिक है इस, देखिए अब क्या है फ्रेंड्स, अम्ल क्षार लवण। यहाँ से भी हर साल फ्रेंड्स आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न पूछते हैं। देखिए कैसे प्रश्न बन जाते हैं फ्रेंड्स, अम्ल से बनता है कि अम्ल क्या है, या अम्ल से कोई भी दे देगा और उसमें से वैकल्पिक प्रश्न दे देता है कि कौन सा अम्ल प्रबल है, कौन सा अम्ल दुर्बल है। देखिए अगला टॉपिक आपका है क्षार। ये क्षार से, ठीक है, आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न पढ़ते हैं। फिर इसके बाद लवण, इन टॉपिकों को आपको पढ़ना है। ठीक है, फिर इसके बाद फ्रेंड्स पीएच पैमाना क्या होता है, जैसे किस शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है, ठीक है, अम्ल का पीएच मान कितना होता है, क्षारक का पीएच मान कितना होता है, ये सब आपको पता होना चाहिए। देखिए यहीं से कंफर्म कर लीजिए, शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। फिर इसके अलावा फ्रेंड्स देखिए आपको यहाँ से बन जाता है प्रश्न कि सोडियम हाइड्रोक्साइड विरंजक चूर्ण के बारे में, बेकिंग सोडा के बारे में, धावन सोडा के बारे में, प्लास्टर ऑफ पेरिस के बारे में। फ्रेंड्स आपकी बोर्ड के एग्जाम में इसका फार्मूला डायरेक्ट पूछ लेता है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड का फार्मूला क्या है, विरंजक चूर्ण का फार्मूला क्या होगा, बेकिंग सोडा का क्या होगा, धावन सोडा का क्या होगा, या प्लास्टर ऑफ पेरिस का क्या होगा। इसका क्या करना है फ्रेंड्स कि आपको निर्माण विधि पढ़ना है और इसके फार्मूला को याद रखना है। ये टॉपिक आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। अब चलिए अगले टॉपिक को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका अगला चैप्टर है धातु अधातु। देखिए इसमें से कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहाँ से प्रश्न बनते हैं। जैसे आपको धातु के बारे में पढ़ना है, ठीक है, जैसे आपका एल्युमिनियम क्या है, धातु है, अधातु है, ठीक है। और एक उपधातु के बारे में भी आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न बना था फ्रेंड्स, आपसे पूछा था कि एंटीमनी क्या है। इस प्रकार से प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में एक नंबर का प्रश्न बहुविकल्पी में बना था। तो फ्रेंड्स देखिए आपको धातु के बारे में, अधातु के बारे में, फिर सक्रियता श्रेणी, कौन सा धातु सबसे सक्रिय है, ठीक है, तो इस प्रकार से आपको पढ़ना था। फिर इसके अलावा धातु कर्मक, और इसके बाद देखिए फ्रेंड्स ये आपके बोर्ड के एग्जाम में ये आ चुका है 2023 में, ठीक है, कि संक्षारण क्या है, ठीक है, ये बोर्ड के एग्जाम में 2023 के पेपर में फ्रेंड्स आ चुका है, ठीक है। जितने भी पॉइंट बता रहे हैं फ्रेंड्स, यदि आप इतने पॉइंट को पढ़ के एग्जाम में जाते हैं तो आपको 70 में 70 फ्रेंड्स आसानी से ला सकते हैं, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपका अगला है कि कार्बनिक यौगिक। अब देखिए फ्रेंड्स जब कार्बनिक यौगिक है तो इसमें भी सब आपको इम्पोर्टेंट टॉपिक बता देते हैं क्या पढ़ना है आपको, कि कार्बनिक यौगिक में सहसंयोजन आबंध क्या होता है, ठीक है, इसके बारे में पढ़ना है आपको। समजातीय श्रेणी, ये टॉपिक आपको एकदम क्लियर होना चाहिए। फिर इसके अलावा friends halogen, alcohol, ketone, aldehyde, alkane, alkyne का नाम पद्धति। देखिए फ्रेंड्स ये टॉपिक तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक से 2023 में आपको नाम पद्धति बनाने के लिए दिया था, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपका अगला है कि आपको संतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या होता है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या होता है, इसके बारे में आपका कंसेप्ट एकदम क्लियर होना चाहिए, ठीक है। फ्रेंड्स आपका अगला पॉइंट है कि कार्बनिक यौगिक का रासायनिक गुणधर्म के बारे में, साबुन और अपमार्जक के बारे में आपको पढ़ना था, ठीक है। साबुन और अपमार्जक के बारे में टिप्पणी लिखने के लिए आ जाता है आपके पेपर में, ठीक है। फ्रेंड्स यदि आपको विज्ञान के किसी भी पॉइंट पे या किसी भी चैप्टर में आपको प्रॉब्लम है तो उस पर आप कमेंट कर लीजिए, कर दीजिएगा, उस पर आप सभी को वीडियो बना के अपलोड कर देंगे, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले टॉपिक को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, रसायन विज्ञान के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक थे आपको बता दिए। अब देखते हैं फ्रेंड्स कि भौतिक विज्ञान के आपके कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। इन टॉपिकों को आप जरूर पढ़ के जाइएगा फ्रेंड्स बोर्ड के एग्जाम में। देखिए क्या है फ्रेंड्स, प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन जो चैप्टर उसमें से आपको क्या-क्या पढ़ना है। आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्रकाश का परावर्तन, और प्रकाश के परावर्तन के जो दो नियम हैं वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ के जाइएगा। इसके अलावा दर्पण द्वारा प्रतिबिंब बनाने बनाना, यानी कि देखिए दर्पण द्वारा जैसे उत्तल दर्पण हुआ, अवतल दर्पण हुआ, इसके द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वो बनाना आना चाहिए। इससे भी आपके बोर्ड के एग्जाम में यदि पेपर देखे होंगे तो 2023 में कई प्रश्न दिए थे, ठीक है। दर्पण से, लेंस से, ये आपके प्रतिबिंब बनाने के लिए दे देता है। फिर इसके अलावा फ्रेंड्स दर्पण का सूत्र, इसमें आपको सिर्फ सूत्र याद करना पड़ेगा। देखिए क्या है सूत्र के one upon F equal to one upon V plus one upon U होता है। ये दर्पण के लिए सूत्र सिर्फ याद होना चाहिए, इसका निगमन आपको करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इससे भी आपके न्यूमेरिकल दे देता है, ठीक है, सवाल पूछ लिए जाते हैं, चार नंबर का कम से कम देता है सवाल, तो इसको आप कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए एकदम, ठीक है। अब इसके बाद है आपका अगला आवर्धन के बारे में, ठीक है। आवर्धन क्या होता है इसके बारे में कंसेप्ट एकदम क्लियर होना चाहिए। फिर इसके बाद आपका अगला है कि अपवर्तन के नियम, यानी अपवर्तन होता क्या है और अपवर्तन के नियम, जो दो नियम है अपवर्तन के ना, वो याद होना चाहिए आपको। इससे भी आपके बोर्ड के एग्जाम में सवाल हर साल पूछता है। फिर देखिए फ्रेंड्स आपका आता है लेंस द्वारा प्रतिबिंब का बनना। फ्रेंड्स अभी बताएं कि दर्पण हो गया, ठीक है, और इसके बाद लेंस हो गया, इसी से आपके प्रतिबिंब बनाने के नियम दे देता है। तो इसको आप कंसेप्ट को एकदम क्लियर करके बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा, ठीक है। हर साल बनता है फ्रेंड्स, यहाँ पे उन्हीं टॉपिकों को लिया गया है जहाँ से आपके पेपर में हर साल हंड्रेड परसेंटेज सवाल बनते हैं, बनते ही बनते हैं, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपको लेंस का सूत्र पता होना चाहिए, जिसमें आपको निगमन नहीं करना, सीधे फार्मूला। देखिए फार्मूला क्या है, one upon F equal to one upon V minus one upon U होता है। इस फार्मूले को याद करके जाइएगा। दर्पण के लिए प्लस में चिन्ह होता है यहाँ पे, और लेंस के लिए माइनस में होता है, यही बस दोनों फार्मूले में अंतर है। फिर इसके अलावा लेंस की क्षमता क्या होता है, लेंस का फार्मूला क्या और लेंस की क्षमता का फार्मूला क्या है, ये याद होना चाहिए। देखिए लेंस के क्षमता का फार्मूला होता है one upon P equal to one upon F होता है, ठीक है। ये क्या होता है, P equal to one upon F, lens की क्षमता का फार्मूला होता है। तो फ्रेंड्स बस इतने टॉपिक को आपके प्रकाश का परावर्तन एवं अपवर्तन से संबंधित जो है चैप्टर, उसमें से सिर्फ आपको इतने टॉपिक को पढ़ के जाना है, ठीक है, जहाँ से आपके बोर्ड के एग्जाम में सवाल बनते हैं।
अब चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे देखते हैं मानव नेत्र। मानव नेत्र में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मानव नेत्र के बारे में इसकी रचना, ठीक है, और इसका मानव नेत्र का चित्र बनाना आप जानते रहिएगा। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्रेंड्स, इस साल हंड्रेड परसेंट गारंटी आपको देते हैं कि निकट दृष्टि दोष या दूर दृष्टि दोष, इसमें से दोनों टॉपिक में से एक प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में जरूर आएगा कि निकट दृष्टि दोष का कारण क्या है, निकट दृष्टि दोष का निवारण क्या है। फिर इसके अलावा दूर दृष्टि दोष के कारण और निवारण, इन दोनों टॉपिकों का आप जरूर कंसेप्ट क्लियर कर लीजिएगा फ्रेंड्स, और इसको याद करके ही जाइएगा। इस साल 2024 में यहाँ से जरूर प्रश्न आएंगे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स अगला देखते हैं प्रिज्म क्या है आपका, कि प्रिज्म में प्रकाश का अपवर्तन, विक्षेपण और प्रकीर्णन। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से बस प्रिज्म से तीन टॉपिक को पढ़ के जाइए कि प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है, विक्षेपण और प्रकीर्णन के बारे में ही पढ़ के जाना है, ठीक है। तो देखिए ये प्रिज्म से आपको सिर्फ इतने टॉपिक को पढ़ना था। अब फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए है विद्युत का प्रभाव। यहाँ से फ्रेंड्स आपके पेपर में आप यदि पेपर देखेंगे तो हंड्रेड परसेंटेज आपके सवाल, ठीक है, और इस पे थ्योरी वाले सवाल, ठीक है, पूछ लिए जाते हैं। देखिए क्या है आपका पहला टॉपिक आपको पढ़ना है कि धारा क्या होता है, विभव क्या होता है, ठीक है, इसका फार्मूला आपको आना चाहिए। फिर इसमें आया कि ओम का नियम, सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए फ्रेंड्स ओम का नियम, या ये ओम का नियम आपके पेपर में जरूर आएगा, ठीक है। फिर इसके अलावा जैसे प्रतिरोध क्या होता है और प्रतिरोधकता क्या होता है, इसके बारे में पढ़ना है। फिर इसके अलावा फ्रेंड्स ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्रतिरोध का संयोजन, जैसे श्रेणी क्रम, मतलब श्रेणी क्रम आता है इसमें और समांतर क्रम होता है। इस टॉपिक को पढ़ के जाइएगा, श्रेणी क्रम और समांतर क्रम में इसमें आपको सवाल पूछता है, डायरेक्ट क्या देता है फ्रेंड्स, सवाल पूछ देता है, ठीक है। फिर इसके अलावा आता है कि विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव के बारे में पढ़ना है। फिर पी वी I R में संबंध, मतलब पी मतलब पावर, भी मतलब होता है कि वोल्टेज, आई मतलब होता है करंट और आर का मतलब रेजिस्टेंस, ठीक है। तो इसके बारे में संबंध क्या है, इसके बारे में पढ़ के आप सभी को जाना है, ठीक है। और फ्रेंड्स यदि आपको ये चैप्टर में प्रॉब्लम होगा तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, हम इसका एक प्रॉपर आप लोगों के लिए वन शॉर्ट वीडियो अपलोड कर देंगे, जिससे आप अपना कंसेप्ट एकदम क्लियर कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स और टॉपिकों को देखते हैं। देखिए भौतिक विज्ञान का अगला आपका चैप्टर है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव के बारे में। आपको देखिए चुंबकीय क्षेत्र एवं क्षेत्र रेखा के बारे में पढ़ना है, फिर इसके अलावा परिनालिका के बारे में, और सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक आ जाता है यहाँ पे कि फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम एवं दाएं हाथ का नियम। और यहाँ पे एक टॉपिक फ्रेंड्स आप लिख लीजिएगा, यहाँ पे भूल गए लिखना, जनरेटर जनरेटर और मोटर, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स। जनरेटर के बारे में और मोटर के बारे में पढ़ के जाइएगा। फ्रेंड्स, आपके पेपर में मोटर और जनरेटर दोनों दिया था, तो फ्रेंड्स आपको मोटर और जनरेटर के बारे में कंस्ट्रक्शन बनाता, स्ट्रक्चर बनाना था और उसके बारे में लिखना था। और फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम और दाएं हाथ का नियम क्या है, इसके बारे में भी आपको पढ़ के जाना है। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक बताएं फ्रेंड्स, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव है। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जहाँ से प्रश्न बनते हैं, फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम और दाएँ हाथ का नियम पूछता है, और इसमें सबसे ज़्यादा जनरेटर और मोटर वाले सवाल पूछते रहते हैं। फ्रेंड्स, फिर अगला टॉपिक है घरेलू विद्युत परिपथ के बारे में पढ़ के जाना है। विद्युत धारा का चालकीय प्रभाव क्या है, इसके बारे में पढ़ के जाना था। तो फ्रेंड्स, आपके भौतिक विज्ञान से सिर्फ जितने भी पॉइंट बताएं सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट बताएं, इन पॉइंटों को आप ज़रूर पढ़ के जाइएगा। अब चलिए फ्रेंड्स अगले टॉपिक को देखते हैं। फ्रेंड्स देखिए आपको अब अगला आता है जीव विज्ञान। जीव विज्ञान से कौन कौन से टॉपिक आपको पढ़ के जाना है फ्रेंड्स। देखिए आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है जैव प्रक्रम। जैव प्रक्रम में क्या पढ़ना है आपको, सजीव पौधों तथा जंतुओं में पोषण कैसे होता है, ठीक है, इसके बारे में आपको पढ़ना है। फिर इसके अलावा श्वसन के बारे में और और उत्सर्जन के बारे में, ठीक है, जैसे वृक्क हो गया, वृक्क के बारे में स्ट्रक्चर पढ़ लीजिएगा, इसका रचना पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और फेफड़ा जो होता है, फेफड़ा हो गया, इसके बारे में, मस्तिष्क के बारे में सब ये पढ़ना ही आपको है। और इसका क्या बना, चित्र भी आप बनाना सीख लीजिएगा, ये चित्र भी दे देता है आपके पेपर में, ठीक है। जैसे मानव का ग्रह, मानव के बारे में दे देता है, इसका चित्र बनाना आपको आना चाहिए। वृक्क के बारे में, ठीक है, हृदय के बारे में, फेफड़ा के बारे में, ये सब चित्र आपको आना चाहिए। ये टॉपिक आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है। अब देखिए फ्रेंड्स, अगला चैप्टर जो है जंतुओं तथा पौधों में समन्वय कैसे होता है, इसके बारे में। जैसे आपको हार्मोन के बारे में आना चाहिए, जैसे पादप हार्मोन आपको पढ़ना है, और तंत्रिका तंत्र के बारे में, जैसे ऐच्छिक पेशियाँ क्या है, अनैच्छिक पेशियाँ, ठीक है। हृदय के बारे में अभी बताएं फ्रेंड्स, चित्र आना चाहिए, उसके बारे में आप पढ़ के जाइएगा, ठीक है। इसके बाद आपका है प्रतिवर्ती क्रिया क्या है, प्रतिवर्ती क्रिया के बारे में आप अच्छा से पढ़ के जाइए। और जंतु हार्मोन, देखिए पादप हार्मोन और जंतु हार्मोन के बारे में तो आप पढ़ के जाइए, ये आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। जंतु हार्मोन और पादप हार्मोन क्या है, ठीक है। और जो ये वृक्क, ठीक है, फेफड़ा, हृदय बताएं, इसका रचना आना चाहिए, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स आपको अगले पॉइंट को दिखाते हैं और अगले पॉइंट को बताते हैं कि जैसे प्रजनन के बारे में। प्रजनन में आप इन पॉइंटों को पढ़ के जाइएगा, जंतुओं तथा पौधों में प्रजनन कैसे होता है, ठीक है, लैंगिक जनन, अलैंगिक जनन क्या है, इनके बारे में पढ़ के जाइए। फिर इसके अलावा एच आई वी है, एड्स के जना और स्वास्थ्य के बारे में, कारण क्या है, इसका निवारण क्या है एच आई वी एड्स का, इसके बारे में आपको पढ़ के ही जाना है आपके पेपर में।
फिर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका है कि आनुवंशिकता के बारे में, ठीक है। आनुवंशिकता में आप मेंडल के बारे में फ्रेंड्स जरूर पढ़ के जाएं, इससे आपके हंड्रेड परसेंटेज गारंटी देते हैं कि ये मेंडल का नियम जरूर आता है। अब मेंडल में पढ़ना क्या है, इसके लक्षण क्या है, वंशागति के नियम क्या है, लिंग का निर्धारण कैसे किया जाता है, तो मेंडल में आपको इन टॉपिकों को पढ़ के जाना है। तो फ्रेंड्स जितने भी टॉपिक आपको जीव विज्ञान हुआ, भौतिक विज्ञान हुआ, रसायन विज्ञान हुआ, ये टॉपिक ऐसे हैं जहां से आपके पेपर में हंड्रेड परसेंटेज सवाल हर साल बनते हैं फ्रेंड। तो आप इन टॉपिकों को आप ज़रूर पढ़ के जाएं। आप जितने भी टॉपिक बताएं इनको आप अपने बुक में, ठीक है, टिक लगा लीजिए कि ये टॉपिक पढ़ना है, या इसको एक जगह लिख के अपने सामने दीवार पे चप चिपका सकते हैं कि ये टॉपिक आपको पढ़ के ही बोर्ड के एग्ज़ाम में जाना है। फ्रेंड्स जितने भी टॉपिक बताए हैं यदि आप पढ़ के जाते हैं तो आप सत्तर में सत्तर आसानी से ला सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार आपको और भी किसी सब्जेक्ट में किसी भी विषय पर इम्पोर्टेंट टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उस पर आपको वीडियो ज़रूर बनाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।